आज जो मैं आपको मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसका नामें फ्रीडा और फ्रीडा कोहलो एक मैक्सिकन आर्टिस्ट के लाइफ पर ये मूवी बेस्ट है ये मूवी उसके कॉंट्रोवर्शल लाइफ पर बायाग्राफी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आप सब से रिक्वेस्ट करना चाता हूँ अगर आपको वीडियो चलागता है प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजएगा बिना कि जदेरीके, इससे एक्स्प्लेशन को स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन कैरेक्टर इसका नामें फ्रीडा इसे हम बेड उपर देख सकते हैं बेड उपर ही वो अपने इग्जिबिशन को देखने के लिए जा रही थी उसका रिजन क्या है इसका मूवी में आगे हमें पता चलेगा इसके बाद मूवी फ्रीडा यंग थी तब से स्टार्ट होती है फ्रीडा अपने फ्रेंड्स को लेकर डियागो की पेंटिंग देखने के लिए जा रही थी डियागो उनकी उनिविशिटी में न्यूड पेंटिंग बना रहा था तो यही को देखने के लिए आये डियाओगो हमारा और एक मेन कैरेटर है पेंटिंग बनाते बनाते डियाओगो की वाइफ भी वहाई वो बहुत ही गुस्सा हो गई थी क्योंकि उसे लगा कि डियाओगो का इस मॉडल के साथ भी चक्कर है और एक्चुल में सिचुएशन ऐसे ही थी वाइफ की जाने के बाद उस मॉडल के साथ वो इंटिमेट होने लगता है फ्रिडा और उसके फ्रेंड से देख रहे थे तो उसे आवाज लगा कर डिस्टब करते है यह उन पर चिलाया और यह सब भाग गया इसके बाद फ्रिडा अपने बॉइफ्रेंड के साथ खुद के गर में इंटिमेट हो रही थे उसके सिस्टर टीना की शादी है तो आसपास सारी तयारिया चल रही थे तब ही वो अपने बॉइफ्रेंड के साथ थे निकसिन में वो उसके फादर के साथ दिखती है उसके फादर एक बहुत ही अच्छे से फोटोग्राफर थे उन्हें हमेशा से एक बेटा चाहिए था तो फ्रिडा को एक बेटे की तरह ही वो ट्रीट करते थे वो एक फैमिल विक्चर ले रहे थे उसमें भी फ्रिडा एक लड़के की तरह ही ड्रेस अब हुई थे एक दिन जब फ्रिडा अपने बॉइफ्रेंड के साथ स्कूल जा रही थे अचानक से गाड़ी में उसका एक्सिडन्ट हो गया इस एक्सिडन्ट में उसे बहुत चोट आई थे उसवर बहुत सारे ओपरेशन्स हुए डॉक्टर उसकी फैमिली से कहते है फ्रिडा अब चलनी पाएगी वो जब थोड़ी दिन बाद रिकवर हुई तो उसे घर ला जाता है उसकी पूरी बोड़ी पर प्लास्टर था उसके फादर ने ठान लिया था फ्रिडा को फिर से वो अच्छा करकर ही रहेंगे इसके लिए उन्होंने बहुत सारे ओपरेशन्स की है इसमें उनके सब पैसे चले गए थे फ्रिडा हमेशा बेड़ पर ही होती है तो बाकी कुछ कर नहीं पाती है तो ड्राइंग करना वो स्टार्ट कर देती है एक दिन उसे उसका बॉइफरेंड मिलने के लिए आया वो उसे देखकर बहुत ही खुश थी इन्होंने कुछ बात देखी फिर बॉइफरेंड ने कहा कि उसे अलग कंट्री में जाना पड़ेगा फिर्डा भी हसी कुश है उसे जाने देती है उसे बहुत बुरा लगा था वो अफरेंड के जाने के बाद वो बहुत रुई फिर्डा के फादर उसके पास आते थे उन्हें बहुत बुरा लगता था एक दिन फिर्डा उसे कहती है कि आप हमेशा मुझसे question पूछते थे तुम्हारे life में plan क्या है आज कल आप ऐसा कुछ भी नहीं पूछते फादर ने पूछा तो कहती है मुझे मेरे पेरो पर खड़ा होना है फिर से normal बनना है आज फादर ने canvas और उसका stand Frida के लिए बनवा दिया था यानि कि अपने bed में अच्छे सी painting कर सके प्रैक्टिस करती गई और time खुजरता गया उसकी health slowly slowly improve हुई और एक दिन अपने पेरो पर वो खड़ी हो जाती है उसके family यह देखकर बहुत खुश थी थोड़े दिनों में उसे केन से चलना आने लग गया वो फिर directly डियागो के पास पोश्चती है तो वही painter है जिस हमने उसकी wife पर cheat करती होई उसे देखा था वो उसे नीचे बुला कर पोश्चती है मेरी painting देखो मुझे बताओ क्या मैं इसे earn कर सकती हो क्या मैं एक अच्छी painter हूँ डियागो कहता है जो real painter होता है वो painting को छोड़ कर और कुछ कर नहीं पाता अगर तुम्हें actual में painting अच्छी लगती है तो तुम artist बन जाओगे फिर्डा कहती है मुझे इन सब बातों में interest नहीं है वो इन painting को sell करकर अपनी family को support करना चाहती है डियागो ने उसे उसकी painting रखने के लिए कही बात में इसे उसने notice किया तो उसे ये painting बहुत अच्छी लगी वो फिर्डा के घर पर आकर उसकी और भी painting देखता है डियागो actual में एक playboy टाइप character है उसके contact में जो भी लड़की आती है तो उसके साथ वो intimate होता है फिर्डा को doubt आता है कि वो सिर्फ उसके साथ intimate होने के लिए तारिफ कर रहा है इसके बारे में उसे बुछती है तो गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये painting उसे सचमुछ में अच्छी लगी है इसके बार डियागो फिर्डा को एक party में लेकर गया जहाबर सब influential लोग और artist थे यहाबर फिर्डा डियागो की ex-wife से मिली डियागो कुछ और लड़कियों के साथ था तो फिर्डा और डियागो की ex-wife ये दोनों बाते करते है फिर्डा wonder कर रही थी कि डियागो इतने सारी लड़कियों को attract कैसे करता है वो दिखने भी इतना खास नहीं है डियागो की ex-wife कहती है कि वो हर लड़कियों में beauty ढूनता है उन्ही beautiful नजरों से देखता है इसी वज़े से हर लड़कियों उसके पागल हो जाती है ये movie का जो हमारा time period है 1907 से लेकर 1954 तक का है तब Italy में जो भी revolution चल रही थी इसलिए कर डियागो उसका party में का एक friend इनमें debate होती है ये दोनों फिर एक drinking game खेलने लग जाते है गेम चलते चलते Frida ने bottle उठाई और पूरी वो कटक गई इसके बाद music सलता है और वहाँ के host के साथ वो dance करती है अर the end of it उसने उसे kiss भी कर लिया था कुछ दिनों में Frida और डियागो ये अच्छे friends बन गई थे ये दिने एक साथ थे तो डियागो उसे अपने studio में बुलाता है Frida कहती कि मैं तुमारे साथ intimate नहीं होना चाहती मुझे हमारे relationship सिर्फ professional रखनी है उसे इसे जादा बढ़ाना नहीं है डियागो ने भी उसे promise किया कहा कि हम दोनों सिर्फ friends रहेंगे ये बात बोलने के बाद ही एक दूसरे को kiss कर लेते है अंदर जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो गया इनका ये affair बहुत दिनों तक चला एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे एक दिन डियागो ने Frida से शादी के लिए पूछ लिया Frida उस पर विल्यू नहीं करती कहती है तुमारे ओरेड़ी दो शादिया हो चुकी है उसने उसे हा कह दिया इन दोनों की शाद ही हो जाती है Frida की मदर इस बात से नारास थी उसे डियागो उसके लिए अच्छा नहीं लगता जैसे का हमें पता है Frida का इलाज करने के लिए उसके फादर को बहुत सारे financial problems आये थे इनके loans वेगरा pay करने वे भी डियागो उने help करता है marriage के party में डियागो की friend ने toast किया वो गहती है कि शादी पागल लोगों के लिए होती है इनने पता ही नहीं एक दुसरी से कितना चगणने वाले हैं एक दुसरी की life है बरबात कर देंगे इन सब चीजों के बाद भी सब चीजे एगनोर करकर एक कपल अगर साथ रहे तो इसे ही सही marriage कहा जाता है वो डियागो और फिडा को courage दिखाने के लिए congratulations करती है डियागो की ex-wife बहुत ही ज़्यादा ड्रंग हो गई वो गुस्से मुझसे कहती है तुमने इस से शादी किये फिडा की accident की वज़े से वो सही से चल नहीं पाती है उसका body shape भी थोड़ा सा अलग हो चुका है डियागो की ex-wife बहुत ज़्यादा गुसा गरकर वहाँ से चली गई ये सब चीज डियागो सिर्फ देख रहा था तो इस पर फिडा को बहुत ज़्यादा गुसा आ गया वो से मनाने के लिए आता है फिडा कहती है मेरी मदर कहती है तुम एक हाती की तरह हो पर इलिवन भी अपनी वाइफ को protect करते है तुम दो वो भी नहीं करते है फिडा ब्यूटिफुल और डियागो इतना ज़ादा fat है तो इस जोड़ी सही नहीं लगती फिडा ने कहा कि लोग क्या कहेंगे डियागो कहता है हम दोनों की जोड़ी पर सब लोग jealous होंगे इतना हम एक दूसरे से प्यार करेंगे सुबा होने पर डियागो अपनी फेवरेट डिश का breakfast कर रहा था फिडा पुछती है कि ये किसने बनाया डियागो कहता है मेरी एक्स वाइफ मेरे बच्चों के साथ उपर ही रहती है वो मुझे देख कर गई थी फिडा इस वर बहुत जादा घुसा होगे उपर जाकर उसे कहती है तुम्हे क्या लगता है हमारा मैरेज टीक नहीं पाएगा मैं इसे सक्सेस्फुल करकर दिखाऊंगे कभी भी मेरे घर कुछ भी पना कर मत भेजना एक्स वाइफ कहती है कि अगर तुम्हें टीक ना है तुम्हें उसकी फेवरिट डिश आनी चाहिए इसके बाद ये दुनों फ्रेंड्स होगे एक्स वाइफ फ्रेडा को जो डियागो को डिशेश पसंद है ये वाना ना सिखाती है एक्स वाइफ ने कहा कि डियागो सिर्फ अपने आप से प्यार करता है कभी भी वो किसी का भी अच्छा अजबन हो नहीं सकता फ्रेडा कहती है कि मैं देख लूँगी एक दिन फ्रेडा डियागो के स्टूडियो में आई तो एक न्यूड मॉडल को ड्रॉ कर रहा था फ्रेडा को इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं होती है इन दोनों का आज बहार जाने का प्लान था दियागो घर पर ज़रा लेट पहुचा वो कुछ बहार ना बना रहा था पर फ्रेडा ने जब उसे स्मेल किया तो उसे पता चल गया दियागो उस मौडल के साथ इंटिमेट हुआ था वो इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होके पर उसे चेंज नहीं कर सकते वो इसे कहती है कि हमें पार्टी में जाना है जल्दी से नहा कराओ इस पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रंग हो गई थी एक आदमे डियागो के साथ लड़ने लग गया था तो फ्रिडा खुद उसे बहुत मारती है डियागो एक कम्यूनिस्ट पार्टी के लिए काम करता था पर जो अमिर लोग है उनके लिए वो पेंटिंग मनाता है आज डियागो को ओफर मिला है अमिरिका में उसका पेंटिंग का एक्जिविशन होगा वहाँ पर उसे बहुत सारा काम मिल सकता है इसी वज़े से उसने अपनी पार्टी क्विट करती ये सब बात वो फ्रिडा को बताता है फ्रिडा को बुरा लगा डियागो अब उसे दूर जाएगा पर डियागो कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना है इबात सुनकर फ्रिडा बहुत ही खुश थी डियागो को अमेरिका में बहुत सारा फेम मिला फ्रिडा कहती है कि जिस आदमे का एंबिशन होता है उसे अमेरिका में रिस्पेक्ट दिया जाता है डियाओ को यहाँ पर बहुत ही खुश था वह मस था और बहुत सारी लड़कियों के साथ इंटिमेट होता था फ्रिडा एक बाइसेक्शुल थी लड़कियों के साथ भी इंटिमेट होती थी अब डियाओ को उस पर चीट करता ही है वो जो है वो है जब मैंने शादी की थी तो मुझे सब कुछ पता था अब मैं उसे चेंज नहीं कर सकते डियागो के साथ फ्रिडा भी पेंटिंग करती रहती थी एक दिन जब दोनों एक साथ है फ्रिडा न डियागो से कहा कि वो ब्रेंगनंट है डियागो वरीड था फ्रिडा बहुत एकसाइडर थी वसे बच्छा चाहिए था डियलेवरी सक्शेस्फुल होगी इसके चांसेज बहुत ही कम थे और फिडा के खुशे के लिए टियागो इस बात की लिए मान जाता है कुछ मनस बीत कहे है और अचानक एक रात फिडा को बहुत सारा ब्रेडिं पेंटिंग बनाई, डिया को यह देखकर बहुत रोता है, वो फ्रिडा का बहुत अच्छे से खायल रखता है, एक दिन फ्रिडा को लेटर मिला, उसकी मदर की हालत बहुत जादा खराब थे, वो अपनी मदर को देखने के लिए तो अपने बेड में थे, उसकी डे तब कभी हो सकती थे, यहाँ पर बहुत सालों बात वो अपनी सिस्टर से मिलती है, सिस्टर का अब डिवास हो चुका था, उसका हस्बन उसे बहुत मारा करता था, फ्रिडा को बहुत बुरा लगा, उसे लगा कि अपनी सिस्टर को सपोर्ट करने के लिए उसे यही होना चाहिए था, फ्रिडा के फादर भी बहुत जात दुखी थे फ्रिडा उन्हें सहारा देती है फादर कहते हैं मैं तुम्हारी मदर के साथ हमेशा जगड़ा करता था अब जब वो बिमार है तो उसकी गार्डन का में खैल रख रहा हूं वो अपनी वाइव से बहुत ही प्यार करते है इसके बाद फ्रिडा की मदर की टेथ होके अमेरिका में डियागो को एक बड़ा सा काम मिला था वो ओल पर पेंटिंग करने का एक काम था तो उस पर वो वर्ग अपना स्टार्ट करता है डियागो के एक वर्गर ने इस वाल पर लिनिन का पिक्चर बना दिया था ये चीज बहुत ही ज़ादा कॉंट्रवर्शल हो की जिसके वाल थी उसने डियागो को बुलाया वो कहता है कि तुम्हें वो पिक्चर निकालना पड़ेगा डियागो ने कहा कि मेरे प्रिंसिपल की खिलाफ है ओनर कहता है तो फिर तुम्हें यहाँ से जाना पड़ेगा डियागो अब भी इस बात पर सोच सकता है जब फिड़ा मैक्सिको से फिर से यूर से आई तो इस बात को लेकर बात करते है डियागो अपने आपको डाउट कर रहा था उसे यही रहना है यहाँ की लाइफस्टाल पसन है तो वन्डर करता है उसे अपने पेंडिंग को मिटा देना चाहिए फिड़ा कहती है तुम जो भी करोगे हो सही करोगे अब तक तुमने जो किया इसे कॉंट्रोवर्सिस खड़ी होके लोग हमेशा तुम्हारा नाम याद रखेंगे डियागो ने डिसाइड किया कि अपनी बेंडिंग नहीं मिटाएगा ओनर ने फिर जबरदस्ती वाल तोड़ दिये ये सब चीज़े डियागो को इल्लीकल लगी वो अमेरिका में ही रहकर इस सब चीज़ों को फाइट करने वाला था फ्रिडा इन सब बातों से तंग आ गई थी उसे फिर से अपनी कंट्री में वापस जाना है इस बात को लेकर इन में फाइट हुई और फे से मैक्सिको में आ गए फ्रिडा के गर उसे मिलने के लिए उसकी सिस्टर आई वो अपने हस्बन के साथ नहीं है तो बहुत ये अकेला महिसूस करती है कभी-कभी उसे लगता है कि उसके हस्बन के बास वापस चली जाए फ्रिडा कहती है अगर तुमें कुछ काम होगा तो ये सब चीज़े याद नहीं आएगी तुम ज़रा बीजी रहोगी सिस्टर को भी ये बात सही लगी दियाओ को आज कल कुछ भी पेंट कर नहीं रहा था उसका पूरा स्टूडियो तैसनेस बड़ा हुआ था फ्रिडा फिर अपनी सिस्टर को इस स्टूडियो को ठीक करने का काम देती है एक रात जब वो इस स्टूडियो में आई तो डियाओ को फ्रिडा के सिस्टर के साथ ही इंटिमेट हो रहा था इस वर वो बहुत गुस्सा हुई और वो डियाओ को के साथ कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहती है रात में डियाओ को उससे समझाने के लिए आता है कहता है उस सब बातों को कोई भी मिनिंग नहीं था मैं प्यार तो तुम से ही करता हूँ फ्रिडा कहती कि वो मेरी सिस्टर थी मैंने तुमें सिर्फ लॉयल रहने के लिए कहा था उसने कहा मेरे लाइफ में दो एक्सिटन्ट हुए है कार एक्सिटन्ट और तुम से शादी करना अग फ्रिडा घर छोड़कर एक दूसरी जगा पर रहे रही थी उसने अपना पूरा हुलियाई चेंज कर डाला वो ड्रंग हो जाती थी फ्रेंड्स को बुला कर घर में दीन रात पार्टी करती थी एक दिन डियागो की एक्स वाइब उसे मिलने के लिए आई उसकी ऐसा भाला देखकर गहती है तुम्हें कुछ जॉब ले लेना चाहिए यानि तुम अपने बिल्स पे कर सको अपने लाइफ को सारा कंट्रोल में ले सको फ्रिडा ने भी यही किया अपने कुछ पेंटिंग सेल करती और प्रोफेशनली पेंट करने लगके एक दिन डियागो फ्रिडा से हेल्प मांगने के लिए आया डियागो का एक फ्रेंड है जिसका नाम है ट्रॉस्की इटली में जो भी चल रहा है इसके खिलाब वो रिवलुशन करता है ट्रॉस्की को अपनी जान का खत्रा है डियागो चाहता था यह ट्रॉस्की को उसके घर में रखे जहां वो safe रहेगा डियागो पर गुसा थी पर उसने उसे बहुत request कि तो मांजाती है ट्रॉस्की फ्रिडा के घर पर आया उसके protection के लिए बहुत सारे लोग फ्रिडा के घर को protect करते थे एक रात ये सब मिलकर डिनर करते हैं डिनर के बाद टिया को फिडा के साथ उसके रोम में जाना चाता था फिडा ने इसके लिए उसे मना कर दिया उसने अब तक उसे माफ नहीं किया रॉसकी ने फिडा के जब मेंडिंग्स देखी फ्रिडा भी डिसाइड करती है जो सही से चलनी पाती है पर फिर भी यह पिरामेट चड़ेगी तो उसकी फ्रिडा से कहता है मैंने दोनों बेटों को मार दिया गया मैं जो यह जंग लड़ रहा हूं मुझे बता है कि मैं इसमें हारने वाला हूं पर फिर भी लडने के अलावा और क्या किया जाया मुझे पता नहीं उसने फ्रिडा को समझाया तुम्हारी जो पेंटिंग्स है इसमें यही पेंटिंग निकल कराता है तुम्हें लगता है तुम्हारी पेंटिंग लोग को अच्छी नहीं लगेगी पर जो पेंट तुम्हार हट करना नहीं चाहता था, तो वहाँ से वह चला गया, डियागो फ्रीडा से बुच्छता है, ऐसा हुआ क्या, फ्रीडा कहती है, उसने अपनी वाइफ के लिए, अपनी खुद की खुशी, सैक्रिफाइस कर दी, डियागो को सब कुछ पता चला, तो फ्रीडा पर बहुत कर बहुत मज़े करती है, अब फ्रीडा को डियागो से मिले हुए, दस साल हो चुके है, दस सालों में उसने रियलाइस किया, कि वो सिर्फ डियागो से ही प्यार करती है, यह चीज उसने लेटर में भी लिकी, थोड़े समय बात जब दोनों मिले, तो डियागो से कहता है, फ्रीडा से question किये जाते है, फ्रीडा कहती है कि वो मेरा अब husband नहीं रहा, फ्रीडा जादा trouble में ना आए, यही reason था कि डियागो से divorce लेना चाहता था, डियागो को ये बात जब पता चली, तो उसने government पर बहुत ज़ादा pressure डाला, finally उन्हें फ्रीडा को free करना ही पड़ता है फ्रीडा को जेल में रहने के लिए उसकी sister आई हुई थी, उसे sorry कहती है, फ्रीडा कहती है, सब कुछ गल्ती मेरी ही थी, जो तुम्हें उसके बास भेजना ही नहीं चाहिए था, अपनी sister के साथ उसकी relationship अफ सही हो चुकी है, जैसे ही फ्रीडा की थोड़ी सी age बड़ी, तो उसके पास पहुच गया, वो गहता है, यह फ्रीज फिर से मुझसे शादी कर लो, मुझे तुम्हारे साथ रहना है, फ्रीडा कहती है कि मुझे तुम्हारे रहम की जरूरत नहीं है, मैं drink करती हूँ, swear करती हूँ, तुम मेरे साथ कुछ रह नहीं सकते, डियागो ने कहा कि तुम्हारे बीना, मैं बर्बात हो चुका हूँ, मुझे तुम्हारी सबसे ज़्यादा जरूरत है, फ्रीडा अब उसे accept कर लेती है, फ्रीडा की हालत खराव होती गई, वो अस सिर्फ अपने बेड में रहती थी, उसका हमेशा से सपना था, खुद की country में उसका exhibition हो, अब पूरे बेड़ के साथ exhibition में पहुच आती है, मुवी के फस में हमने जो scene दिखा था, यह वही scene था, एक रात फ्रीडा और डिया को एक दूसरे के साथ थे, डिया को कहता है, हमें एक साथ 25 साल हो चुके है, उनकी वेडिंग अनिवरसरी 2 weeks में थी, उससे पहले ही, फ्रीडा उसे gift दे दिया, उसे नहीं लगता था, कि वो अब 2 weeks भी जिन्दा रहे की, उसने कहा, मुझे जमीन में मत गाड़ना, मुझे जला देना, वो फेस से एक जगा पर नहीं लेटना चाती है, इसलिए जलना चाती है, इस situation की भी उसने painting बनाई थी, इसके तुरंद बाद उसकी date हो गए, उसकी life में बहुत सारी hardship थी, पर हमेशा अपना जो भी pain था, वो अपने काम में अपनी painting में वो डालती रही, और इसी वज़े से उसकी painting बहुत ज़्यादा famous हुए, इसी तरीके से movie end होती है, अगर आपको वीडियो चल लगा, तो प्लीज इस वीडियो को like कर में बहुत सारी movies लेकर आते रहेता हुए, तो प्लीज इस चानल को subscribe करतीजे, और bell notification आयंगों दाओने मत भूलिएगा, हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ, तो तो लिए thank you, और आप अपने आपका खैल रखे हैं